जहादेश में एक और महिला सश्रक्तिकरण की बाते की जाती है और इसको लेकर कई महत्वूर कदम उठाए जाते हैं तो वही समाज में कुछ ऐसी महिलाएवी हैं जिनकी सोच अभी बदल नहीं सकी है वो अभी कपरों के साइस से किसी लड़की का कैरेक्टर जज़ करती है ऐसा ही इस महिला ने किया जिसके बाद वो सोचल मीडिया पर ट्रोल होने लगी है पिछले साल फरवरी में फिल्म ओरू अडार लव का एक गाना आया इस गाने के बीच में एक खुबसूरत सी लड़की अपनी आँखों से अटखेलिया करते दिख रही थी ये लड़की थी प्रिया प्रकाश वॉरियर जिनकी आँखों के अटखेलिया लोगों को इतनी पसंद आई कि वो रातों रात वाइरल हो गई वही अब एक बार फिर एक महिला सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है लिकिन उनके वाइरल होने की वज़़ा उनकी अटखेलिया नहीं बलकि लड़कीयों को लेकर उनकी दोगली और ऑच्छी मान सकता है दरसल इस अधेड उम्र की महिला का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रहा है वीडियो में ये महिला छोटे कपड़े पहनने वाली लड़कियों के लिए आपत्ती जनक शब्दों का इस्तमाल कर रही है इस वीडियो में सभी महिला को माफी मांगने के लिए कहती दिख रही है इसके बावजूद ये अधेड उम्र की महिला वीडियो में ये कहती दिखाई दे रही है कि जो लड़कियां छोटे कप्रे पहनती हैं, उनका रेप कर देना चाहिए. इस वीडियो को शिवानी कुप्ता नाम की एक फेस्बुक यूजर ने पोस्ट किया है. उन्होंने घटना का जिक्र करते हुए बताया कि इस महिला ने ना सिर्फ उनके कपड़ों पर अभधर टिपनी की, बलकि वहां मौझूद कुछ पुरुशों को उन्हें रेप करने की सलहा भी दे डाली. इस वीडियो के वाइरल होने के बाद इस महिला ने अपने फेस्बुक अकाउंट को डिलीट कर दिया, लेकिन शिवानी ने उनकी कुछ फोटोस डाउनलोड कर ली, जिसमें वो खुद शॉर्ट ड्रेसेस पहने नजरा रही थी. इस फोटो को देखने के बाद एक कहावत याद आती है, खुद श्रीमान बेंगन खाएं, लोगों को परहिस बताएं. वारिल वीडियो में इस महिला ने जो कुछ कहा, उसे सुनने के बाद इस महिला की मानसिक्ता पर काज़्यब होता है. क्योंकि समाज में ऐसे लोग भी मौजूद हैं, जो दूसरों को नसीहत देते हैं, लेकिन खुद पर उसे अमल नहीं करते हैं. लेकिन ऐसा करने वाली ये एकलौती महिला नहीं है, बलकि आज भी देश के करोडों लोगों की यही मान सकता है. वीडियो में इस महिला की बातें मन को जग जोर कर रख देती हैं, कि कैसे एक महिला की सोच दूसरी महिला के लिए इस हद तक गिर सकती है. इस देश में जहां महिला सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा है, वहीं कुछ ऐसे लोग हैं, जो महिलाओं की सुरक्षा के नाम पर उनकी आज़ादी को छीनने का भर सक प्रयास करते हैं, जिसकी तस्दीक ये विडियो कर रहा है. काजल सिंग के साथ प्यर रिपोर्ट जनतंत्र टीवी.